कि असलाव अलेकुम मैं हूँ जावेद और आपका स्वागत है मारे डिव चानल एंजन रियक्सिंस पे तो आज हम फिर एक बार और लेके आ चुके हैं मौहमद सिरिच का पार्ट टू पार्ट वार में हमने देखा था कि मौहमद किस तरह इस दुनिया में आये थे और मतलब उन दुनिया बनने से पहले यह वर्ड बनने से पहले प्रिथमी को बनने से पहले सूरज को बनने से पहले चांद को बनने से पहले सबसे पहले उनको पैदा किया गया था जो नूर के मतलब नूर से पैदा किया गया था नूर बना इसमें बहुत बारे में इसमें दिखा करते थे उनको भी मतलब आस्मान से वह दुनिया से अबने दुनिया से उतको उन तो चलिए इसमें क्या है कुछ है देख लेते हैं पहले बीना टाइम वेस्ट किये और चांदकारी मिल जाएगे देखने से क्या कुछ है पार्टू में तो बीना ताइम देख की इस्टार्ट करते हैं अगर चैनल पे नहीं होंगे गाईस तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजीगा कि इसी तरह का मैं स्रीज भी लाता रहूंगा तो चलिए फिर देखते हैं आज से हजारों साल पहले जब इनसान अल्लाह की नाफर्मानी करके इस जमी पे पहुँचा तो इनसान ने अपनी की खुण नाफर्मानी पर अल्लाह से मौफी मांगने का इरादा किया जबके दूसरी तरफ जैसे ही शैतान इस जमी पे पहुँचा तो शैतान ने अपनी जिल्लत और उस्वाई की वज़ा इनसान को ठहरा कर इनसान से अपनी तोहीन का बदला लेने का एरादा किया और फिर उसे दिन से ही इस जमी पे शैतान और इनसान की दुश्मनी का आगाज हुआ शैतान इस जमी पे पहुँचते ही अल्लाह से ये अर्श करने लगा कि आई परवर्दिगार तूने इस एक आदम के लिए मुझे अपने अर्श से निकल वा दिया भायानक जजाइर की तरफ फैंका दिया मेरे मकामों मर्दबे से मुझे गिरा दिया और तुने मुझे अपने सीधे रस्ते से भी भटका दिया आए परवर्दिगार मैंने लाखों साल तेरी अबादत की तुझे हजारों सजदे किये क्या तु मुझे मेरी इस अबादत का कोई सिला नहीं देगा तो परवर्दिगार ने कहा कि आए शैतान मांग क्या चाहता है तो शैतान ने कहा आए परवर्दिगार जिस तरह से तुने मुझे अपने अर्श से निकलवाया है मैं आदम की उलाद को जन्नत से निकलवाना चाहता हूं जिस तरह से तुने मुझे भयानक जजाईर की तरफ फैंकाया है मैं आदम की उलाद को जहन्नम की वादियों में फैंकाना चाहता हूं जिस तरह से तुने मुझे मेरे मकामों मर्दबे से गिराया है मैं आदम की उलाद को तेरे दिये हुए अश्रफुल मखलुकात के मकाम से गिराना चाहता हूँ और जिस तरह से तुने मुझे अपने सीधे रस्ते से भटकाया है तो मैं आदम की उलाद को तेरे सीधे रस्ते से भटकाना चाहता हूँ आई परवर्दिकार तू बस एक मरतबा मुझे आदम की उलाद को तेरे सीदे रस्ते से भढ़काने के लिए कयामत के दिन तक जिन्दा रहने की महलत तो दे और फिर देख लेना के तू आदम की उलाद मेंसे ज्यादा तर लोगों को अपना नाफर्मान और मेरा फर्माबरदार पाएगा तो अल्लह ने शैतान से ये कहा के आई शैतान तुझे कायामत के दिन तक जिन्दा रहने की महलत दी जाती है लेकिन तू आदम की उलाद में से मेरे खास और फर्माबरदार बंदों को हर्गिस गुमराह ना कर पाएगा तू तो बस उन बंदों को गुमराह करेगा कि जो अपनी खाहिशात की दलदल में डूब कर खुद अपनी मर्जी से ही तेरे रस्ते पे चलेंगे और जान ले कि आदम की उलाद में से जो कोई भी तेरे रस्ते पे चलेगा तो तेरे परवर्दिगार को कयामत के दिन उसे दोज़ख की आग में फैंक देने से कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि आदम की उलाद में से मेरा बंदा तो सिर्फ वो होगा के जो मेरे रस्ते पे चलेगा बस फिर इसी तरह शैतान ने अब अल्लह से कायामत के दिन तक जिन्दा रहने की महलत लेकर आदम को और आदम की उलाद को अल्लह के रस्ते से भटका कर गुमरह करने का एरादा किया जब कि दूसरी तरफ आदम अलिह सलाम अपने घुटनों को जमी पे जुका कर और अपने माथे को अल्लह के सजदे में बिचा कर 300 سال तक मुसलसल अलाह से रो रो कर अपनी भूल की मौफी मानगते रहे और बस फिर 300 साल के बाद अलाह ने आदम Al호aisración की तोबा को कुबूल करने के लिए हजرت जिबराईल Al호ais 조लाम को ये حक्म दे कर जमी पे भीजा कि ऐई जिबराईल जा जमी पे और जमी पे जाकर आदम को ये कलिमात सिखा और फिर आदम को ये बता कि आए आदम अगर तू अल्लाह की बारगाह में अपनी तोबा को कुबूल कराना चाहता है तो तू अपने जुमां से इन कलिमात को दोहरा यतिनां अल्लह इन कलमाद के वसीले से तेरी तेरी तोबा को गूबोल करेगा वीवर्ज यहाँ पर यहाँ पर यूद रहे कि कलमाद का मतलब है जुम्ले और जिन जुम्लों के जिर्ए Mont अल्हर रब लिजबत ने आदम अलिही सलाम की तोबा को गूबोल करना था तो उन जुम्लों को अल्ला हर्बुलिजद ने कुरान में सुरह आराफ की आयत नमबर 23 में कुछ यू बायान फर्माया है कि आदम और हवा ने कहा कि आए हमारे परवर्दिगार हमने अपने उपर जुल्म किया और अगर तु हमें मौफ नहीं करेगा और हम पर रह्म नहीं करेगा तो फिर यकीनन हम एक बहुत बड़ा नुकसान उठाने वालों में से हो जाएंगे लेकिन व्यूवर्ज यहां पर ये बात भी याद रहे कि आदिश के किताबों में ये कहा गया है कि जिस वक्त आदम और हवा ने अपनी तुबा को कुबूल कराने के लिए अपने जुबां से ये कलिमात कहे यनि जिनका जिकर कुरान में मौझूद है तो उन कलिमात के साथ ही आदम अले सलाम ने ये भी कहा था कि आए मेरे परवर्दिगार जिस वक्त तुने मुझ आदम में अपनी रूख फूंकी तो रूख फूंकने के बाद जैसे ही मैंने अपनी आँखे खोली तो आँखे खोलते ही मैंने सबसे पहले तेरे अर्श पे मैं उसी वक्त से ही इस बात को जान गया था कि जिसका नाम तु अपने नाम के साथ लिखना पसंद करता है यकीनन वो तेरा कोई खास महबूब होगा मैं तुझे तेरे उसी महबूब का वास्ता दे कर उसके वसीले से अपनी भूल की तुझ से मौफी मांगता हूँ आए परवर्दिगार अगर अभी भी तुने हमें माफ ना किया तो फिर यकीनन हम एक बहुत बड़ा नुकसान उठाने वालों में से हो जाएंगे व्यूवर्ज अल्लाह रभुलिजद ने आदम अलहे सलाम की तुबा को हजरत रुसुल खुदा जनाब मुहम्मद मुस्तफा के वसीले से ही कुबूल किया तो इस बात का जिक्र आज से करीबन एक हजार साल से भी पहले लिखी गई हदीस की किताबों में मौजूद है जैसे के मुस्तद्रिकल हाकिम जिल नंबर 3 सफा नंबर 786 हदीस नंबर 4228 इसी तरहा बिहारुल अन्वार जिल नंबर 11 सफा नंबर 186 अलमेदाया वलनेहाया जिल नंबर 1 सफा नंबर 135 अलमौजमल आउसत जिल नंबर 5 सफा नंबर 115 हदीस नंबर 6502 मजमूल फतावा जिल जिल नमबर दो सफ़ा नमबर 151 और इसी तरहा अल्दुरल मनसूर जिल नमबर एक सफ़ा नमबर 170 में भी यही कहा गया है कि अल्लाह रबुल लिज्जत ने आदम अलिह सलाम की तोबा को हजरत रसूल खुदा जनाब मुहम्मद मुस्तिफा की वसीले से ही कुबूल किया था जान लो कि शैतान इस जमी पे तुम्हारा खुला दुश्मन है वो तुम्हें और तुम्हारी ओलाद को मुझ अल्लाह के रस्ते से भढ़का कर गुम्राह करना चाहता है लिहाज़ा इसी वजह से मैं तुम्हारी ओलाद की हिदायत और रहनुमाई के लिए हर दोर में अपन जान लो कि अगर तुम्हारी ओलाद में से किसी ने भी मेरे हबीब की नबूत का इनकार किया या फिर उसके बताय हुए रस्ते पे ना चला तो कयामत के दिन तेरे परवर्दिगार को उसे दोजख की आग में फैंक देने से कोई नहीं रोक पाएगा विवर्ज यहां पर यहां पर याद रहे के हमारे नबी हजरत मुहम्मद मुस्तफा सललाहु अलेह वालेह वसलम चौदा सो साल पहले नहीं बलके उस वक्त भी नबी थे के जब अभी आदम अलेह सलाम को पैदा भी नहीं किया गया था और वो इस वज़े से क्योंके जाम अलतिरमजी के हदीस नंबर 3609 और मिशकातल मसावी के हदीस नंबर 5758 के मुताबिक रसूललाहु अलेह वालेह वसलम ने अपने प्यारे असहाब से ये फरमाया के एए मेरे असहाब जान लो के मैं उस वक्त भी नबी था के जब अभी आदम जिस्म और रुह के दर्मियान थे इसके इलावा व्यूवर्ज हजरत रसूल खुदा के मकामों मरतबे का अंदाजा आप इस बात से भी लगा ले के हमारी इस जमी को बनाए जाने से दो हजार आसमानी साल पहले अल्लाह रबुलिजद ने आलम अर्वह के मैदान में एक लाख ताईस हजार नो सो निन्यानवे पेगंबरों से अपने हभीब की नबुवत के बारे में ये वादा लिया था के ऐ तमाम पेगंबरों जान लो कि जब मैं तुम्हें नबुवत का मुकाम अता करके जमी पे भेजूगा तो जमी पे जाने के बाद अगर तुम्हारी जिंदगी में मेरे हभीब मुहम्मद मुस्तफा का जखूर हो जाए तो फिर तुम सब पे ये वाजब है कि तुम अप फासिक है गुनेहगार है और अल्लाह का नाफरमान है वीवर्ज आलम अर्वह में तमाम पेगंबरों से ये बहुत ही सخت वादा लिया गया था क्योंकि इस वादे की खिलाफ वर्जी करने वालों को अल्लाह रभुलिजद ने खुद फासिक कहा है और इस वादे के जिक्र को अल्लाह रभुलिजद ने कुरान में सूर आल इमरान की आयत नमबर 81 और 82 में कुछ यू बयान फरमाया है और उस वक्त को याद करो जब खुदा ने तमाम अंबिया से एहद लिया कि हम तुम को जो किताब और हिक्मत दे रहे हैं इसके बाद जब वो रसूल आ जाए जो तुम्हारी किताबों की तस्दीख करने वाला है तो तुम सब उस पर एमान ले आना और उसकी मदद करना जाद हुआ कि अब तुम सब गवाबी रहना और मैं भी तुम्हारे साथ गवाओं में हूँ उसके बाद जो इनहराफ करेगा वो फासिकीन की मंजिल में होगा वीवर्ज याद रहे ये आम इंसानों से नहीं बलकित तमाम पेगंबरों को कहा जा रहा है कि अगर तुमने हजरत रसुल खुदा पे एमान ना लाया तो तुम फासिक हो जाओगे फासिक अर्बी जुबान का लफज है और इसका मतलब है गुनिहगार और नाफर्मान अब यहाँ पर हजरत रसुल खुदा के मकामों मरतबे को पहचानने के लिए कुरान की इस आयत को अच्छी तरह से समझना हमारे लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है और इस वीडियो में जो आगे बाते आपको बताई जाएंगी तो उन बातों को भी सही तरह से समझने के लिए कुरान की इस आयत यानि सूर आले इमरान की आयत नंबर 81 को अच्छी तरह से समझना हमारे लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है इसी वज़े से अब एक मरतबा मैं खुद इस आयत को पढ़ूंगा ताके आसानी से सभी को ये आयत समझ आ जाएंगी जैसा कि अल्लह र अबिया से एहद लिया तो हमारी सारी जमी पे कोई एक भी जगा ऐसी नहीं है कि जहां पर ये तमाम नभी और पेगंबर कभी भी एक साथ इकटे हुए हो और अल्लह ने फिर उनसे कोई वादा लिया हो लिहाज़ा ये तमाम नभी और पेगंबर आलम-अरवा के मैदान में इकटे हुए थे और वही पर अल्लह ने इन तमाम के तमाम नभीयों और पेगंबरों से वादा लिया था और फिर आगे ये जो कहा जा रहा है कि हम तुम को जो किताबों हिकमत दे रहे हैं इसके बाद जब वो रसूल आ जाए जो तुम्हारी किताबों की तस्दीक करने वा की तस्दीक की तस्दीक का मतलब है यानि ये बताना कि वो किताबे सही हैं या फिर बदल दी गई और फिर अब साथ ही ये जो कहा गया है कि तुम सब उस पर एमान ले आना और उसकी मदद करना वीवर्ज एमान लाने से मुराद नभी सलल्लाहो अलेह वालहिवसलम की करना तो मदद करने से मुराद ये है कि अपनी जान और माल के जरिये उसका साथ देना वीवर्ज अब चुके तमाम नभी और पेगंबरों को पहले से ही ये बता दिया गया था कि अनकरीब हजरत मुहम्मद मुस्तिफा सलललाहो अलेह वालहिवसलम का इस जमी पे जहूर लेकिन जब उस नभी का इस दुनिया से पर्दा फर्मा जाने का वक्त करीब आ जाता और उसे इस बात का यकीन हो जाता कि उसके दोर में तो हजरत रसूल खुदा का जहूर नहीं होगा तो वो नभी अपनी अपनी अम्मत के लोगों को एकठा करता और पिर उन सब से ये फ जहूर होता है तो मुझे ये वाजिब है कि मैं उनकी नभूत का इकरार करूं उनके बताय हुए रस्ते पे चलूं और उनका उम्मती बनकर उनकी उम्मत के लोगों में शामिल हो जाऊं। हुए रस्ते पे चलना और उनका उम्मती बनकर उनकी उम्मत के लोगों में शामिल हो जाना। और वीवर्ज बस फिर यही वज़ा है कि आदम अलही सलाम से लेकर इसा अलही सलाम तक हर नभी और पेगंबर अपने अपने दोर में अपने अम्मत के लोगों को हजरत रसुल खुदा की आमत के बारे में मुख्तलिफ पेशंगोईयां करके बताता रहा। और इसी वज़े से ही आज हिंदुईजम, बुधिजम, पार्सिजम, एसायत और यहुदियत के मजहभी किताबों में एक सो चालिश से भी ज्यादा जखो पर हजरत रसुल खुदा जनाब मुख्मद मुस्तफा की आमत के बारे में जिकर मौजूद है। जो कि आज की ही इस वीडियो में यानि मुहम्मद सीरी सलिल्लाहु आलेहिवा आलेहिवा सल्म के पार्टू में मैं आपको बताऊंगा। तो इसी तरह बस फिर अब जैसे ही आदम अलेह सल्म ने हजरत रसुल खुदा के वसीले से अपनी तोबा को फोरण कबूल हो जाते हुए देखा तो इस पर आपको हजरत रसुल खुदा के मकामों मरतबे के बारे में इल्म हुआ। और फिर आप अपनी उलाद को भी ये बताते रहे कि आए उलाद आदम याद रखना कि जब भी तुम अल्लह की नाफर्मानी कर बैठो तो तुम अल्लह के हबीब के वसीले से अपनी गलतियों अपनी खताओं और अपने गुनाहों की माफ़ी माफ़ी मांगा करना जिस तरह अल्लह ने अपने हबीब के वसीले से मुझे माफ़ फर्माया है यकीनां अल्लह तुम्हे भी माफ़ फर्माएगा और बस फिर इसी तरहा आदम अलेह सलम सारी जिन्दगी अपनी उलाद को हजरत रसुल खुदा के मकामों मरतबे के बारे में बताते रहे हजरत आदम अलेह अलेह सलम के इस दुनिया से पर्दा फर्मा जाने के बाद अब हजरत नुह अलेह सलम भी अपने दोर में अपनी उम्मत के लोगों को हजरत रसुल खुदा की आमत के बारे में बताते रहे अल्लाह ने आज से करीबन दस हजार साल या फिर दस हजार साल से भी ज्यादा साल पहले हजरत नुह अलेह सलम पर अपनी कुछ आसमाने किताबों को नाजल किया और फिर अल्लाह ने उन ही किताबों में हजरते नुह अले सलाम को अपने हबीब हजरत मुहम्मद मुस्तिफा सललाहु अलेह वालेहिवसलम की आमत के बारे में बहुत सी पेशिंगोईों और निशानियों के बारे में भी बताया वीवर जब अल्लाह रगुलिजद ने हजरते नुह अलेह सलाम भी जो किताबे नाजल की थी तो अगर आज हम उन किताबों को तलाश करने के लिए थोड़ी सी तहकीग करें तो तहकीख करने के बाद हमें ये मालوم होता है और बहुत ज़्यादा अमकानात यानि चांसिस भी यही पैदा होते हैं कि वो किताबे मौजूद और में हिंदू मजहब के लोगों की ही मजहबी किताबे हैं कि जो किताबें अल्लाह ने हज़रत नुह अलेह सलाम या पिर उन सूरे अर्राद के आएत नमर 38 और सूरे फातर के आएत नमर 25 में अल्लह रबुलिजद ये इर्शाद फर्माता है और बेशक हमने हर जमाने में हर कौम की हिदायत और रहनमाई के लिए किताब भेजी है इसी तरह हम ये बात भी जानते हैं कि कुर्आन में नाम के साथ तो सिर्फ 25 नम्यों का दिक्र किया गया है लेकिन अमर ही सूरे फातर के आएत नमर 24 सूरे अर्राद के आएत नमर साथ सुर्य यूनिस के आयत नमबर 47 और सुर्य अन्नहल के आयत नमबर 36 में अल्लह रबुलिज़त ये इर्शाद फरमाता है और बेशक कोई भी कौम ऐसे नहीं गुजरी के जिसकी तरफ हमने अपने नबियों और पेगंबरों को ना भेजा हो अब व्यूवर्स गुरान से हम ये बात तो जान गए कि अल्लह रबुलिज़त ने हर कौम की तरफ अपनी आसमानी किताब और कम असकम 25 नबियों को तो जरूर भेजा है लेकिन हम मिशकातल मसावी के हदीस नंबर 5737 के मताबिक ये बात भी जानते हैं कि रसुल अल्लह अलिह वालिह वालिह वसलम ने ये फरमाया कि आई लोगो जान लो कि अल्लह ने इनसानों की हिदायत और रहनुमाई के लिए एक लाग चोबीस हजार पेगंबरों को इस जमी पे भेजा है इसके इलावा यहां पर ये बात भी याद रहें कि हम इनसानों की जिन्दगी की अब्तदा हिंदुस्तान के आस पास के इलाकों से ही हुई थी अब विवर्ज इन तमाम आयात और आहदीस को सामने रखते हुए बहुत ज़्यादा इमकानात यानि चांसिस भी यही पैदा होते हैं कि आज से हजारों साल पहले जो लोग हिंदुस्तान में रहते थे तो उन लोगों की हिदायत और रहनुमाई के लिए भी यकीनन अल्लाह रबुलिजद ने अपने कुछ नबियों और पेगंबरों को सरजमीने हिंदुस्तान की तरफ जरूर भेजा होगा और ये भी हो सकता है कि हिंदु मजहब की जो मजहबी किताबे हैं तो वो किताबे भी अल्लाह रबुलिजद ने अपने उन ही नभीों और पेगंबरों पर नाजल की हों कि जो नभी और पेगंबर उस वक्त हिंदुस्तान में रहने वाले लोगों की हिदायत और पुराने जिन मजहभी किताबों में हजरत रसुल खुदा की आमद के बारे में पेशनगोईयां बयान की गई हैं तो उन किताबों के नाम भविश्य पुराना, भगवत पुराना, कल्की पुराना, रिगवेद, सामवेद, यजुरवेद और अथर्ववेद हैं भविश्य पुराना के करीबन पच्शिस शलोकाज में नबी सललाहो अलहेवाल उह वसलम का जिक्र बयान किया गया है जैसे के भविश्य पुराना पर्वतीन खंड एक अध्यायतीन श्लोका नमबर 21-23 इसी तरह भविश्य पुराना पर्वतीन खंड तीन अध्यायतीन श्लोका नमबर 5-8 और इन ही श्लोकाज के आगे भविश्य पुराना पर्वतीन खंड तीन अध्यायतीन श्लोका नमबर 10- 27 में ना सिर्फ नभी सल्लाहु अलेहिवालेहिवसलम का जिक्र किया गया है बिलके यहां पर आपका जिक्र महामद के नाम से बयान किया गया है जो कि आप अपनी स्क्रीन पर भी लिखा हुआ देख कर पढ़ सकते हैं इसी तरह हिंदू मजहब की एक और मजहबी किताब भगवत पुराना के चार श्लोकाज में हजरत रसूल खुदा का जिक्र मौजूद है जैसे के भगवत पुराना खन नमबर 1 अध्याई नमबर 3 श्लोका नमबर 25 और भगवत पुराना खन नमबर 12 अध्याई नमबर 2 श्लोका नमबर 18 19 और 20 बस फिर इसी तरह हिंदू मजहबी किताब कल की पुराना में 5 जगों पर कल की पुराना चैप नंबर टू मंतरा नंबर चार, कल की पुराना चैप नंबर टू मंतरा नंबर पांच, कल की पुराना चैप नंबर टू मंतरा नंबर साथ, कल की पुराना चैप नंबर टू मंतरा नंबर ग्यारा, और कल की पुराना चैप नंबर टू मंतरा नंबर पंद जबके सामवेद में करीबन तीन जगोबर सामवेद पुर्वचिक मंतरा नबर चोसट सामवेद पुर्वचिक मंतरा नबर एकसो बावन और सामवेद उत्रचिक मंतरा नबर पंदरसो यजब्वेद में आठ जगोपर यजब्वेद अध्याई नबर 20 मंतरा नबर 37 यजब्वेद अध्याई नबर 20 मंतरा नबर 57 यजब्वेद अध्याई नबर 21 मंतरा नबर 31 यजुर्वेद अध्याई नंबर 21 मंत्रा नंबर 55, यजुर्वेद अध्याई नंबर 28 मंत्रा नंबर 2, यजुर्वेद अध्याई नंबर 28 मंत्रा नंबर 42, और यजुर्वेद अध्याई नंबर 31 मंत्रा नंबर 18, यजुर्वेद के इलावा अथर्ववेद के 18 मंत्राज मे इन तमाम के तमाम मंतराज और किताबों में अल्लाह के आखरी रसूल, हजरत रसूल खुदा, जनाब मुहम्मद मुस्तफा, सलल्लाहु अलिह वाले वसल्म का साफ साफ और वाज़ तोर पर जिक्र बयान किया गया है वीवर्ज हिंदुइजम की इन साथ मख़भी किताबों से मैंने अभी आपको सत्तर से भी ज्यादा हवाले बताए हैं और इन मेंसे कोई एक भी हवाला ऐसा नहीं है कि जो हवाला मैंने खुद ना पढ़ा हो इन हवालों में बयान करता तमाम पेशनगोईयों को वक्त के कमी होने की वज़े से मैं इस एक वीडियो में खुद बोल कर आपको नहीं बता सका लेकिन मैंने बहुत ही मिहनत से आपके लिए इन तमाम की तमाम पेशनगोईयों को अपने ओफिशल ब्लॉग वेबसाइट प बताया है कि कुर्ण में सूर आले इमरान के एक नंबर 81 के मताबिक अल्लाह रभुलिजद ने तमाम नबियों और पेखंबरों को हजरत रुसल खुदा की नबूवत के बारे में आलम अर्वाह के मैदान में ही बता दिया था यानि हजरत रुसल खुदा आलम अर्वाह के मै और बाला का मतलब है बुलंदी इंचाई यानि आस्मानों में आलम बाला यानि आलम अर्वाह में इनका दूसरा जनम हम इनसानों में होगा तब वो जात वेद कहलाएंगे जात का मतलब है पैदाशी और वेद का मतलब है आलम यानि पैदाशी आलम यहां पर पैदाशी आल नहीं किया बलके आप वही के जरिये सीधा अल्ला से इल्म हासिल करते थे और अब यहां पर हम मुसल्मानों के लिए भी घोरो फिक्र करने वाली बात यह है क्योंकि हम मुसल्मान भी दुनिया की खाहिशात की दल्दल में डूब कर इस बात को भुला चुके हैं और वो बात य है कि रिग वेद में यहां पर दो जनम यानि दो जिन्दगियों के बारे में जिक्र किया गया है जिसमें से पहली जिन्दगी आलम अर्वाह की जिन्दगी है और दूसरी जिन्दगी इस जमी की जिन्दगी है और व्यूवर्स बिल्कुल इसी बात को अल्ला हर्ब लिजद क्या हमारे लिए इस दोजह की आग से बाहर निकलने का कोई रस्ता है वीवर्ज कुरान की इस आयत में दो जिंदगियों और दो मौतों का जिक्र किया गया है यानि पहली मौत हमारी आलम अर्वा में हूँ थी और फिर उस मौत के बाद हमें जमी पे भेज दिया गया और अब इस जमी पे हमारी दूसरी मौत होगी और उस मौत के बाद हमें हिसाब और किताब के लिए आलम आखिरा में भेज दिया जाएगा याद रहे मौत या पिर इंतिकाल कर जाने का मतलब खत्म हो जाना नहीं बलके एक जगह से दूसरी जगह पर मुंतकल हो जाना है इसके और आपके इस नाम को और सामवेद उत्रचिक मंतरा नंबर 1500 में कुछ इस तरह से पुकारा गया है जग रहा अहम सूर्यो इवाजनी सवाल को अभी इसी वक्त नीचे कॉमेंट बॉक्स में जरूर लिखियेगा तो इसी तरह बस फिर हजरते नुह अपनी सारी जिन्दगी कुरान में सुरे नुह की आयत नमबर 23 के मताबिक अपनी उम्मत के लोगों को बुतों की पूजा करने से रोकते रहे लेकिन हजरती नुह अलिह सलम के इस दुनिया से परदा फर्मा जाने के बाद आपकी उम्मत के लोगों ने बुतों की और भी ज्यादा पूजा करना शुरू कर दी और इसी तरह शैतान ने आपकी उम्मत के लोगों को अल्लह के रस्ते से भढ़का कर गुमराह कर दिया तो बस फिर अब अल्लह ने सरजमीन हंदुस्तान में रहने वाले लोगों के बाद सरजमीन मिस्र और मिस्र के आसपास के इलाकों में रहने वाले लोगों की हिदायत और रहनमाई के लिए भी आज से करीबन 3500 साल पहले हजरत मुसा अलिह सलाम को यहूदी कोम की तरफ भेजा और हजरत मुसा अलिह सलाम भी हजरत नुह अलिह सलाम की तरह ही अपने उम्मत के लोगों को हजरत रिसुल खुदा की आमद के बारे में बताते रहे अब वीवर्ज जैसा के अल्लाहर रब लिज़त कुरान में सुरह आराव किया अर्शाद मेरे अर्शाद फर्माता है तो वीवर्ज अब अगर हम मौझूदा दोर में तौरात को पढ़ते हैं जो के यहूदियों की मजहभी किताब है तो तौरात में कम अजकम तेरा जगों पर हजरत रसूल खुदा जनाब मुहम्मद मुस्तिफा सलल्लाहु अलिह वालही वसलम का जिकर बयान किया गया है जैसे के अंगरेजी सुबा की तौरात के मुताबिक इसी तरह उर्दू सुबा की तौरात के मुताबिक इस्तस्ना के किताब बाब नमबर 18 जुम्ला नमबर 15 इस्तस्ना के किताब बाब नमबर 18 जुम्ला नमबर 18 उन्निस बीस इकिस बाइस यसाया के किताब बाब नमबर 42 जुम्ला नमबर 1,2,3,4 हज्जी के किताब बाब नमबर 2 जुम्ला नमबर 7 मलाकी के कताब बाब नमबर 3 जमला नमबर 1 और घजल गजलाग के कताब बाब नमबर 5 जमला नमर 16 में हजरत मुहमद मुस्तफा़ صلی اللہ علیہ وآलाहिवसलम के बारे में साफ साफ जिकर बयान किया गया है वीवर्ज़ अब जैसा कि मैं आपको अभी थोड़ी दिर पहले ही ये बता चुका हूँ कि कुरान में सूर आले इमरान के आहत नंबर 81 के मताबिक अह्द का मतलब है बादा तो इस एहद की वज़ो से हजरत रसूल अर्वा को एहद का रसूल भी कहा जाता है यािनि वो रसूल के जिसके बारे में तमाम नबी और पिगंबर हो अगा तो थो रसूल जरूर आएगा और तमहें उस रसूल पे जरूर एمान लाना होगा और जर तूर उसकी मदद करना होगी इसी वजह से हजरत रुसुल खुदा को एहद का रुसूल भी कहा जाता है और व्यूवर्स बिल्कुल इसी बात को अंग्रेजी तौरात के मुताबिक बुक आफ मैलकाई चाप नमबर थ्री वर्स नमबर वन जबके उर्दु जुबां की तौरात के मुताबिक मलाकी की किताब बाब नमबर तीन जुमला नमबर एक में कुछ इस तरह से बयान किया गया है देखो मैं अपने रुसूल को भेजूंगा वो मेरे आगे र रबुल अफवाज फरमाता है इसी तरह व्यूवर्ज अब साथ ही ये बात भी याद रहे के तौरात में ही सॉंग ओफ सॉलिमन चाप नमबर फाइव वस नमबर सिक्स्टीन अर्दु में घजल उल गजलात के किताब बाब नमबर पांच जुमला नमबर सॉला में ना सिर् नबी सॉलिल्लाहु अलिह वालिह सलम का जिक्र किया गया है बलकि यहां पर आपका जिक्र मुहमज इं के नाम से बैंगा किया गया है अब जैसा कि हम जानते हैं कि तौरात हजरत मूसा अलिह सलम पर हीडि़ू यानि इबरानी जुमां में नाजल की गई थी तो अगर आज हम तौरात की ही इस आयत को तौरात की ही असल जुबां यनि हीब्रू जुबां में पढ़ते हैं तो तौरात की ये आयत कुछ इस तरह से पढ़ी जाती है तॉराइद की इस आयत में आप ये लफ्स यनी मुहमद इं को सुन सकते हैं यहाँ पो यह बात याद रहे के मुहमद इं नामे मुहमद के आगए जो लफ्स इं इस्तिमाल किया जा रहा है तो ये लफ्स हीब्रु जबा में किसी भी नाम को इहतराम से पुकारने के लिए उस नाम के साथ इस्तमाल किया जाता है जैसे कि हम अपने जबा में किसी भी नाम को इहतराम से पुकारने के लिए हजरत लफ्स इस्तमाल करते हैं यानि हजरत मुहम्मद जबके हिब्रु जुबा में किसी के भी नाम को इहतराम से पुकारने के लिए उसके नाम के साथ लफ्स इम इस्तमाल किया जाता है यानी मुहमद इम और वीवर्ज अगर आपको अभी भी मेरी जुबा से नाम मुहमद को तौराद की इस आयत में सुनकर यकीन नहीं हो रहा तो मैं आपको तौराद की यही आयत एक यहुदी आलम की जुबा से भी सुनवा देता हूँ इसी तरह बस फिर हजरत मुसा अलिह सलाम के इस दुनिया से पर्दा फर्मा जाने के बाद अल्लह ने हजरत मुसा अलिह सलाम की उम्मत के लोगों को शैतान के रस्ते से बचाने के लिए और हजरत मुसा अलिह सलाम के बताय हुए रस्ते पर ही चलाने के लिए एक की बाद एक एक करके चार सो मुख्तलिफ नभीों को आपकी उम्मत के लोगों की तरफ भेजा लेकिन कुरान की सुरे बकरा की आयत नमबर 91 और सुरे आले इम्रान की आयत नमबर 181 के मताबिक आपकी उम्मत के लोगों ने यानि यहुदियों ने एक एक करके अल्लह के भेजे हुए इन तमाम नभीों को बेदर्दी से कतल कर दिया और फिर इसी तरह शैतान ने आपकी उम्मत के लोगों को भी अल्लह के रस्ते से भढ़का कर गुमराह कर दिया बस फिर इसी तरह अब अल्लह ने सरजमीन मिसर में रहने वाले लोगों के बाद आज से करीबन 2000 साल पहले अब अगर हम मौजूदा दोर में एसाईयों की मजहभी किताब इनजील यानि बाइबल के निव टेस्टमेंट को पढ़ते हैं तो उसमें भी कम असकम साथ जगों पर अब अगर मैं आपको एसाहियों की मुकदस किताब इंजील में हजरत रुसुले खुदा की आमद के बारे में कुछ पेशन गुईयों के बारे में बताऊं तो अंग्रेजी बाइबल के मुताबिक गॉस्पल अफ जॉन चैप नमबर 14 वर्स नमबर 16 और अर्दु जुबा की इंजील के मुताबिक युहना की इंजील, बाब नमबर 14 जुमला नमबर 16 में ये कहा गया है और मैं बाप से दर्खास्त करूंगा अवीवर्स यहां पर बाप से मुराद खुदा है यानि और मैं खुदा से दर्खास्त करूंगा तो वो तुम्हें एक दूसरा मददगार भेजेगा जो हमेशा तुम्हारे साथ रहेगा यहां पर ये बात याद रखिएगा कि इंजील की इन आयात में ये जो बाते बयान की जा रही हैं तो ये सब बातें हजरते इसा मसी अलेह सलाम अपने असहाब से उस वक्त बयान कर रहे थे कि जब आप इस जमी से आसमान की तरफ उठाये जाने वाले थे इसी तरह फिर गॉस्पल आफ जॉन चैप नुबर 15 वस नुबर 26 यानि यहन्ना की इंजील बाब नंबर 15 जुमला नंबर 26 में ये कहा गया है लेकिन जब वो मददगार आएगा जिसको मैं तुम्हारे पास बाप यानि खुदा की तरफ से भेजूगा तो वो रुह हक है जो खुदा की तरफ से जाहिर होगा तो वो मेरी इसा इबन मर्यम की गवाही देगा और हम जानते हैं के हज़रत इसा मसी अलही सलाम के जमी से आस्मान पर उठाये जाने के बाद अब तक का वो वाहिद मजभ सिर्फ इसलाम ही है के जिस मजभ के मुकदस किताब कुरान में एक नहीं दो नहीं दस नहीं बीस नहीं बलके 25 जगों पर हजरत इसा मसी अलही सलाम के बारे में जिकर बयान किया गया है और इस बात की गवाही दी गई है के आप अल्लह के एक अजीम रसूल थे इसी तरहां गॉस्पल आफ जॉन चाप नमबर 16 वर्स नमबर 7 यानि यहन्ना की इंजील बाब नमबर 16 जुमला नमबर 7 में ये कहा गया है लेकिन मैं तुमसे सच कहता हूँ कि मेरा जाना तुम्हारे लिए फाइदे मन्द है क्योंकि अगर मैं ना जाओंगा तो वो मददगार तुम्हारे पास नहीं आएगा लेकिन अगर जाओंगा तो मैं उस मददगार को तुम्हारे पास भेज दूँगा इसी तरहां फिर गॉस्पल आफ जॉन चाफ नबर 16 वर्स नबर 12 और 13 यानि यहना की इंजील बाब निमबर 16 जुमला नबर 12 और 13 में यह कहा गया है मुझे तुम से और भी बहुत से बाते कहनी हैं लेकिन अब तुम उन बातों को बरदाश्ट नहीं कर पाओगे लेकिन जब वो रुह हक यानि वो मददगार आएगा तो वो तुम्हें सचाई की राह दिखाएगा वो अपनी तरफ से कुछ ना कहेगा लेकिन जो खुदा से सुनेगा वही कहेगा और वो मददगार तुम्हें मुस्तक्बिल की खबरे देगा अब वीवर्ज यहां पर ये सवाल पैदा होता है कि आखिर ये मददगार कौन है तो वीवर्ज यहां पर ये बात याद रहे कि एसाई मजभ़भी किताब इंजील को ग्रीक यानि युनानी जुबा में नाजल किया गया था तो अगर आज हम इंजील की इन आयात को इंजील की ही असल जुबा यानि युनानी जुबा में पढ़ते हैं तो वहां पर इस लफ्ज मददगार की जगा पर लफ्ज पैरकलीट इस्तमाल किया गया है और अगर हम बिब्लिकल ग्रीक डिक्शनरी में थोड़ी सी तहकी करें तो हमें ये मालूम होता है कि सही लफ्ज पैरकलीट नहीं बलके पैरकलिटस है और ये लफ्ज पैरकलिटस युनानी जुबा का लफ्ज है और इसका मतलब है वो जो बहुत ज्यादा तारीफ के काबिल हो और अगर हम वो जो बहुत ज्यादा तारीफ के काबिल हो को अर्बी जुबा में तबदील करें तो लफ्ज बनता है आहमद और आहमद का मतलब है वो जो बहुत ज़्यादा तारीफ के काबल हो और वीवर्स बिल्कुल इसी बात को तो अल्लह रबुलिजद भी अपने कुरान में सुरह असफ के आयत नमबर 6 में कुछ यू बयान फर्माता है और वो वक्त याद करो जब इसाइबने मरियम ने कहा के आए मेरी कौम के लोगो मैं तुम्हारी तरफ अल्लह का भेजा हुआ रसूल हूँ जो तौरात की तस्दीक करने वाला है और मैं तो तुम्हें खुशखबरी देने वाला हूँ एक रसूल की जो मेरे बाद आएगा और उसका नाम अहमद होगा और उसका नाम अहमद होगा इसी तरह व्यूवर्ज हजरत रसूल खुदा का और भी बहुत से मजाहिब की मजहभी किताबों में जिकर बायान किया गया है अब जैसा के मैं आपको पहले भी ये बता चुका हूँ कि कुरान में नाम के साथ तो 22 नभीों का ही जिकर किया गया है लेकिन कुरान में ही सूरे अलनिसा के आत नमबर 164 और सूरे गाफिर के आत नमबर 78 में अल्लाह रबुलिजत ये इरशाद फरमाता है कि ए मेरे हवीब हमने आप से पहले भी बहुत से रसूल भेजे हैं जिन में से कुछ का जिकर तो हमने आप से बयान कर दिया है जबके बहुत सों का जिकर हमने आप से बयान नहीं किया और जैसा कि मैं आपको ये भी बता चुका हूँ कि कुरान में नाम के साथ तो सिर्फ चार आसमानी किताबें यानि तौराद, जुबूर, इंजील और कुरान का ही जिकर किया गया है लेकिन क कुरान में ही सूरे अर्राद के आत नमर 38 और सूरे फातिर के आत नमर 25 में अल्लाह रबुलिज़त ये इरिशाद फरमाता है और बेशक हमने हर जमाने में हर कौम की हिदायत और रहनुमाई के लिए किताब भेजी है वीवर्ज अब कुरान की ये आयात में आप लोगों को इस वज़े से बता रहा हूँ क्योंके हिंदू मजभब, ऐसाई मजभब और यहूदी मजभब के इलावा पारसी मजभब यानि वो लोग जो आग की पूजा करते हैं और बुद्धिजम इन दोनों मजभब के मजभबी किताबों में भी हजरत रुसुलि खुदा जनाब मुहम अब किताबों में कम अज कम 38 जगों पर हजरत रुसुलि खुदा के बारे में जिक्र बयान किया गया है जैसे के जैंद अवस्ता फरवर्दीन यस्त, चाप नंबर 13 वर्ष नंबर 17, जैंद अवस्ता यम्यद यस्त, चाप नंबर 16 वर्ष नंबर 95, जैंद अवस्ता फरवर्दीन यस्त, चाप नंबर 28 वर्ष नंबर 129, जैंद अवस्ता फरवर्दीन यस्त, चाप नंबर 63 वर्ष नंबर पेशन गोईयां बयान की गई हैं जैन्दवस्ता के इलावा पार्सी मजहब की ही एक और दूसरी मजहबी किताब जिसका नाम दसातीर है तो इस किताब में भी आठ जगों पर जैसे के एपिस्टल आफ ससन वन वर्स निमबर फिटी फो टू सिक्स्टी वन में भी हजरत रिसुल खुदा आखरी नभी और खत्म नभीयीन होंगे इस बारे में साफ साफ और वाज़े तोर पर जिकर भयान किया गया है जिसे आप अपनी स्क्रीन पर भी लिखा हुआ देख कर पढ़ सकते हैं इसी तरह बुद्धिजम जो के आज से करीबन 2500 साल पुराना मज़भ है तो इस मज़भ की भी कई मज़भी किताबों में जैसे के चकावती सेहनद सुता दी 376 महा परिन्यबान सुता चाप नबर 2 वर्स नबर 32 महा परिन्यबान सुता चाप नबर 5 वर्स नबर 36 धम्मा पड मत्या सुता 151 और बुद्धिजम की इन्ही मज़भी किताबों के अंग्रेजी हवालों के मताबिक इन तमाम की तमाम सेक्रेट बुक्स गॉस्पल और सुताज में भी वाज़े तोर पर अब आखरी रसूल हजरत रसूल खुदा जनाब मुहम्मद मुस्तफा सल्लाहु अलिह वालिह वसलम का बिल्कुल साफ साफ और वाज़े तोर पर जिकर बयान किया गया है विवर्स मैंने अभी आपको हिंदुईजम की साथ मजभी किताबों से 75 यहूदियों की मजभी किताब तौरात से 13, एसायों की मजभी किताब इंजील से 7, पार्सीजम की दो मजभी किताबों से 36 और बुद्धिजम की कई मजभी किताबों से 10 हवाले बताए हैं और इन में से कोई एक भी हवाला ऐसा नहीं है कि जो हवाला मैंने खुद मुकंबल तोर पर तहकीक करके ना पढ़ा हो और अगर इन सब हवालों को एकठा किया जाए तो ये सब 140 से भी ज्यादा हवाले बनते हैं लेकिन वीवर्ज यहाँ पर ये बात याद रहे कि हज़रत रसुल खुदा का जिकर अकेले हिंदोईजम की ही किताबों में 140 से भी ज्यादा जगों पर मौजूद है और वक्त की कमी होने की वज़ा से मैं इन तमाम हवालों को इस एक वीडियो में ही खुद अपनी जुमा से बोल कर आपको नहीं बता सका लेकिन मैंने कई महीनों की तहकी, रीसर्च और महनत के बाद आपकी आसानी के लिए ताके आप सब भी आसानी से इन हवालों को पढ़ सकें और ये बिलकुल फ्री है इसी तरह बस फिर हर नबी और पेगंबर अपने अपने दोर में अपनी अपने जुमा के लिहाज से हजरत रसुल खुदा को मुख्तलिफ नामों से पुकार कर आपका जिकर बयान करता रहा जैसे के कोई आपको सोशन्द, कोई नारशन्स, कोई काउरमा, कोई अस्थवत एरिता, कोई रेब, कोई परकलिटस, कोई माइत्री, कोई महारिशी, कोई मामा है, कोई महामद तो कोई मुहमद हिम के नाम से हजरत मुहमद मुस्तिफा صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم को पुकार कर अपनी अपनी अमत के लोगों को आपकी आमत के बारे में पेशन्गोईया करके बताता रहा और वो ये सब पेशन्गोईया इस वज़े से करके बताता रहा ताके जब भी अल्लह के आखरी नभी का इस जमी पे जहूर हो तो उसकी उम्मत के लोग उसकी बताई हुई इन ही पेशनगोईयों और निशानियों को देखते हुए अल्लह के आखरी नभी की आसानी से पहचान कर सकें उनके बताई हुए रस्ते पे चल सकें और उनकी नभूत का इकरार कर सकें वीवर्ज अब यहां पर वैसे एक सवाल ये भी पैदा होता है कि हिंदुईजम, बुद्धिजम, पार्सिजम, एसायत और यहुदियत की मजहभी किताबों में अगर हजरत रसुल कुदा का जिकर वाकिह में मौझूद है तो फिर ये लोग हजरत रसुल कुदा को क्यों नहीं मानते और उन पे एमान क्यों नहीं लाते तो वीवर्ज बदकिसमती से जिस तरह हमारे मुसल्मानों की एक बहुत बड़ी तदाद अपनी मजहभी किताब कुरान को नहीं पढ़ती और नहीं कुरान के बताए हुए रस्ते पे चलती है तो बिल्कुल इसी तरह इन मजहभी किताबों की भी एक बहुत बड़ी तदाद नहीं अपनी मजहभी किताबों को पढ़ती है नहीं उनके बताए हुए रस्ते पे चलती है और ना ही उन में कोई गोरो फिक्र करती है इसी वज़े से ये सब लोग अपनी मजहभी किताबों में अल्लह के आखिरी रसूल हजरत रसुल खुदा के बारे में सब कुछ लिखा होने के बावजूद भी उन पर एमान नहीं लाते तो इसी तरह बस फिर अल्लह रबुलिजद तो अपनी तरफ से हर दोर में हर जमाने में हर कौम के लोगों की हिदायत और रहनुमाई के लिए अपने किताबों अपने नबियों और अपने पेगंबरों को जमी के मुख्तिलिफ अलाकों की तरफ भेजता रहा लेकिन जैसे ही ये सब नबी और पेगंबर इस दुनिया से पर्दा फर्मा जाते तो इनके इस दुनिया से पर्दा फर्मा जाने के बाद शैतान हर दोर में कभी शद्दाद कभी नमरूद तो कभी फिरौन जैसे बदबख्त काफिरों के जरिये इन पेगंबरों की उम्मतों के लोगों को अल्ला के रिस्ते से भटका देता और इसी तरह ये लोग भी शैतान के जाल में फंस कर और अपनी खाहिशात की दलदल में डूब कर अपने पेगंबरों की तालिमात को छोड़ देते इन पे नाजल करता किताबों को ही बदल देते अल्ला के बताय हुए रिस्ते का इंकार और शैतान के बताय हुए रिस्ते का इकरार कर लेते और फिर यूही शैतान ने आदम की उलाद से अपनी तोहीन का बदला लेने के लिए इन तमाम की तमाम उम्मतों को अल्लाह के रस्ते से गुम्रह कर दिया तो गाइस ये था मुस्तफा सिर्ज का जो नोंने बताया कि हिन्दु मतलब नौन मुस्लिम की भी बुक्स में भी बहुत सारे जिक्र है मुअमस ऐल्लाह विल्यूम का इन्मोंने पूरा बयान करके बताया मतलब किन के किताब में है किन के नहीं है और यह स्था रहने के बाद भी यह लोग मानते नहीं देखते नहीं है और मेरे किसाब से पढ़ती भी नहीं जिसे मुस्लिम लोग भी कुरान ज्यादा तर नहीं पढ़ते हैं उस तरह माने के साथ उस तरह नौन मुस्लिम के भी बुक्स में भी नहीं पढ़ते होंगे इस तरह जिक्र उनका किया गया है मुझा सारा मतलब कुछ बढ़ाया गया मॉंध सल्लीलाव लिएसुल्म के बारे में कि इन लोगों के भी किताब में बताये हर एक धर्रम के बारे में मतलब किताबं में इनके जिक्र है यह सब इस वीडियो पर बताये काफी अच्छा नॉलेज मिला और अच्छा लगा इस वीडियो वह देखके जो मुहमर सुरीज है और यह पार्ट टू है तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट कोई और सिरिज लेकर आते हैं तब तक के लिए गाइस आमान अल्ला